नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ajay Choudhary, आज आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ। और आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों के लिए एक बहुत ही प्यारा सा वीडियो है। आपके एग्जाम के लगभग जो रीट एग्जाम है उसके लगभग 50-55 दिन बचे हैं, तो एवरेज हम मान के चलते हैं कि 50 दिन है। और इन 50 दिनों में आपको अपने एग्जाम की तैयारी के दौरान किन पॉइंट हैं जिनको विशेष ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी को करना है, तो बहुत अच्छे से सुनिएगा, आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और इसके साथ ही देखिएगा, आपको एक क्वेश्चन का जवाब देना है कि हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को, कि जो हाईकोर्ट होता है उच्च न्यायालय, उसके चीफ जस्टिस सीजे यानी मुख्य न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है, यह आपको कमेंट करके बताना है। तो अब हम आज बात करते हैं कि रीट परीक्षा के जो लगभग अंतिम 50 दिनों की रणनीति है वो आपकी क्या होनी चाहिए। हालांकि आप तैयारी कर रहे हैं, बहुत अच्छे से कर रहे हैं, बहुत मेहनत से कर रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर थोड़े-थोड़े समय में अगर इन चीजों को मैं रिमाइंड नहीं कराऊं, याद नहीं दिलाऊं, तो बहुत सारे भोले भाले प्यारे प्यारे बच्चे हैं वो क्या अपने मार्ग से भटक जाते हैं। तो उनको वापस इसी रेलवे ट्रैक पर लाने का जो काम है वो आज मैं करने वाला हूं। तो हालांकि बहुत सारी चीजें आपको पता है, मैं बता चुका हूं, फिर भी फिर से आपको रिमाइंड करा रहा हूं। और इन वीडियो को लाइक भी कीजिए, शेयर भी किया कीजिए। शेयर जो है वो विद्यार्थी बहुत ही बहुत ही रेयर से रेयर कम करते हैं, ज्यादातर विद्यार्थी शेयर नहीं करते। और ये विडंबना है कि अच्छी चीजें शेयर नहीं होती, बुरी चीजें हैं वो फटाफट शेयर होती हैं। तो जो अच्छी चीजें हैं तो उनको भी शेयर किया कीजिए, किसी को लाभ भी होगा, इससे फायदा ही होगा। तो सबसे पहले मैं आता हूं पॉइंट पे। सबसे पहली बात है कि क्या करें। आपके जो अंतिम 50 दिनों की जो रणनीति है वो एग्जाम की। अच्छा, मैं आपको एक चीज फिर बता दूं, 16.5 लाख फॉर्म भरे गए हैं और 16.5 लाख फॉर्म में 31,000 सीट है। अब मान लीजिए 2-3 लाख ने फॉर्म, मान लीजिए फॉर्म कोई एग्जाम नहीं भी दिया या नहीं, आप तो लगभग 16.5 लाख मान के चलिए कि 16.5 लाख ने फॉर्म भरा है, ये तो आपको भी पता है कि इतनों ने फॉर्म भरा है। अब 31,000 सीट है, यानी 2% का रेशो भी नहीं आ रहा इसमें, 1.87 करके कुछ इस तरह का रेशो कोई आएगा, यानी 2% भी जो है इसमें मुश्किल से क्वालिफाई भी नहीं कर पाएंगे। तो आपको 16.5 लाख में से 31,000 के अंदर अगर अपनी सीट बनानी है तो फिर देखिए मेहनत भी उसी के हिसाब से करनी पड़ेगी। मैंने आपको पहले भी बताया था कि आ, सरकार जो आपको सैलरी देगी आपके पूरे जीवन काल में, अगर 30-35 साल की अगर आ, एक आपकी मानते हैं कि नौकरी होगी, तो इतनी आ, जो लंबा जो सर्विस समय है, सरकार आपको लगभग 2.5 से 3 करोड़ रुपए देगी। टोटल आप सारा मिला जुला के करेंगे तो लगभग इतना बन जाएगा। तो ये सरकार आपको 2.5 से 3 करोड़ रुपए क्यों दे भाई, क्यों दे आपको सरकार 30-35 साल में इतने रुपए क्यों दे? तो उसके लिए आपको उस योग्य बनना पड़ेगा, आपको यह कहना पड़ेगा कि हाँ मैं उस योग्य हूं।
तब जाकर के जो सरकार है वो आपको इतनी सैलरी देगी। मेरे एक बार एक विद्यार्थी ने पूछा था कि सर मेरे ओवरऑल अगर मैं तीस पैंतीस साल की सर्विस करूँ तो लगभग मैं सरकार से कितने पैसे ले सकता हूँ? तो थोड़ा सा एक कैलकुलेशन है, कोई ऊपर नीचे इसमें हो सकता है, तो लगभग इतने पैसे आपको सरकार से मिलेंगे। तो आपको ही क्यों मिले, इसकी वजह आपको खुद को बतानी पड़ेगी सरकार को कि हाँ मैं इस योग्य हूँ और मेरा चयन है इसमें। तो आते हैं पॉइंट पे। सबसे पहले इस समय जो है केवल कुछ मानक पुस्तकों का अध्ययन करें। इस समय अनाप शनाप चीजें नहीं पढ़ें आप, केवल वही चीजें पढ़ें, अच्छी ऑथेंटिक पुस्तकें पढ़ें जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से है। अब वो समय नहीं है कि आप 10-10, 15-15 किताबें एक एक विषय की जो है वो उनको पढ़ें। वो समय आप गया, अगर पहले पढ़ी होगी तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ी तो भी कोई बात नहीं। ये जो समय है ये आपके लिए गोल्डन टाइम है। इस समय को कहते हैं गोल्डन टाइम, स्वर्णिम अवसर, स्वर्णिम समय, आपके जीवन का स्वर्णिम समय है ये। तो मानक पुस्तकों का जो है वो अध्ययन करें, अच्छी ऑथेंटिक पुस्तकें आती हैं उनका पढ़ें। कौन सी किताबें हैं वो मैं बहुत कुछ बता चुका हूं पहले। दूसरी बात है, Test Series को आवश्यक रूप से हल करें। देखिए कई विद्यार्थी सिर्फ पढ़ते हैं, पढ़ते हैं, पढ़ते हैं, केवल मैटर पढ़ते हैं, जो Test Series है उस पर कोई ध्यान नहीं देते। और चूँकि विद्यार्थियों की ही डिमांड पर मैंने कुछ Test Series एक दो शुरू की थी और अभी भी बहुत अच्छी चल रही है वो, उसमें सारे क्वेश्चन मैं बनाता हूं खुद अपने हाथों से एक एक चीज को। तो Test Series आप चाहे किसी की भी ज्वाइन करें, किसी की भी Test Series ज्वाइन करें, जो आपकी श्रद्धा हो, जो आपका दिल करे, लेकिन टेस्ट पेपर करें जरूर। आपका जहाँ से करने का मन हो वहाँ से करें, लेकिन Test Series को सोल्व जरूर करें। यह वाली चीज आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि एग्जाम के अंदर क्वेश्चन जो है वो दाएँ हाथ से दाएँ कान पकड़ो ये नहीं आएगा, वहाँ आएगा दाएँ हाथ से बायां कान पकड़ना है। ये जो पॉइंट क्लियर होगा ये होगा Test Series से। तो आप चाहे कितना ही मैटर पढ़ लो, अगर Test Series आप नहीं कर रहे हैं तो उसकी कीमत आपको चुकानी पड़ेगी, ये चीज आप ध्यान में रखिएगा। आप चाहे कोई सा भी टेस्ट पेपर सोल्व करो, किसी का भी करो, आपकी जो दिल करे वो करो, लेकिन करना जरूर। अब आते हैं बाल विकास। तो बाल विकास में देखिए मैंने आपको बताया था दो तरह की चीजें होती है, एक तो होता है कंसेप्ट, एक होता है फैक्ट। अब जैसे मान लीजिए उसमें सिगमंड फ्राइड का सिद्धांत है, सिगमंड फ्राइड हो गया, जीन पियाजे हैं, ये ऐसे कई पॉइंट ऐसे हैं, कई टॉपिक ऐसे हैं जो कंसेप्ट से भरे हुए हैं, यानी कंसेप्ट दमदार एक से बढ़कर एक कंसेप्ट है इनमें। कुछ चीजें फैक्चुअल है, जैसे बुद्धि का टॉपिक है, व्यक्तित्व है, वो फैक्चुअल टॉपिक है, फैक्ट वाले हैं। तो आपको दोनों चीजों को लेकर के चलना पड़ेगा कि जो कंसेप्ट वाले टॉपिक हैं उनमें आपको कंसेप्ट क्लियर करके चलना है। अगर आपने अभी भी कंसेप्ट क्लियर नहीं किया है तो भी काम नहीं चलेगा, आपको कंसेप्ट क्लियर करना पड़ेगा। आप जहाँ से भी पढ़ो, जैसे भी पढ़ो, जो आपका दिल करे जचे जहाँ से पढ़ो, मेन चीज है आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। और फैक्ट जो है तो फैक्ट का तरीका होता है कि उसका बार बार रिवीजन करो, यानी दो और दो कितने होते हैं, कसा बराबर चार होते हैं, तो उसका बार बार रिवीजन करो। भारत के प्रधानमंत्री कौन है, राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है, ये इस तरह के क्वेश्चन फैक्चुअल होते हैं, मतलब फैक्ट है, उसमें समझाने वाला कुछ नहीं होता, तो उनको जो है बार बार आपको रिवीजन करना है। तो ये आपका हो गया बाल विकास वाला। और बाल विकास में देखिए चाहे पेपर कैसा भी है, कम से कम आपको 25 क्वेश्चन तो सही करने पड़ेंगे, और चाहे पेपर कैसा भी हो कम से कम 25 तो सही होते भी हैं अगर आप ढंग से मेहनत करो तो। इसके बाद में देखिए आपकी जो दो भाषाएं आती है, दो भाषाओं में आप जानते हैं कि जो दो लैंग्वेज है उसमें 15-15 नंबर की तो केवल शिक्षण विधियां होती है, 15-15 नंबर की जो है वो व्याकरण से रिलेटेड है। कितना आसान काम है इनको तैयार करना। शिक्षण विधियां जो 15-15 नंबर की यानी जो 30 नंबर की शिक्षण विधियां हैं उनको घोट डालें आप, चाट जाओ उनको, पी जाओ एकदम पूरा गटागट गटागट। ऊंट जैसे पानी पीता ना ऊंट, कभी ऊंट को पानी पीते हुए देखा आपने? ऊंट पानी कैसे पीता है? गड़ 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 इस तरह की आवाज आती है जब ऊंट पानी पीता है तो। तो शिक्षण विधियां जो है उनको घोट डालें, और शिक्षण विधियों को तैयार करना बहुत आसान होता है। मैंने भी यूट्यूब पे वीडियो बना रखे हैं तो आप उनको भी देख सकते हैं, आपको लाभ भी मिलेगा। शिक्षण विधियां की थीम एक जैसी होती है भाई, शिक्षण विधियां जो है उनकी मेन थीम जो है वो एक जैसी है, बाकी फिर कुछ चीजों का डिफरेंस होता है। तो शिक्षण विधियों में आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं। फिर आता है कि साहब व्याकरण का क्या करें, तो व्याकरण में कोई कुछ नहीं कर सकता, आपको रिवीजन बार बार जो है पढ़ना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए विलोम शब्द है, शब्द युग्म है, वाक्यांशों के लिए एक शब्द है, पर्यायवाची है, अब इनमें समझाने वाला कुछ नहीं होता। ये चीजें ऐसी है जिनका बार बार रिवीजन करो, रिपीट करो, तो वो चीजें आपको याद हो जाएगी। अब इसके बाद में हम बात करते हैं SST जो है आपका, मैंने बता दिया, तीन चीजें बता दी, बाल विकास का बता दिया, और फिर दो लैंग्वेज हो गई आपकी, किन चीजों पे आपको विशेष ध्यान देना है। फिर आते हैं SST वालों की बात करें तो SST के लिए जो RBSE की किताबें आती है, जो मैं पिछले एक साल से पढ़ा रहा हूं और बहुत प्यार से और बहुत आराम से हमने कंप्लीट की है। तो सिक्स से टेंथ की जो किताबें हैं, जो जो टॉपिक आपके उसमें सिलेबस में है, हालांकि मैंने आपको वही टॉपिक पढ़ाए थे जो आपके ऑलरेडी सिलेबस में थे, तो आपको वो पढ़ने हैं। तो सिक्स से टेंथ की किताबों के यहाँ वीडियो अपलोड कर रखे हैं मैंने यूट्यूब पे, लगभग पिचानवे घंटे के आसपास वो सारा मिलाकर के सिक्स से टेंथ की SST का पिचानवे घंटे के आसपास वीडियो बैठते हैं। डेली के दो से तीन घंटे भी उनको सुनेंगे तो ये बात मैं बहुत बार से कहता आ रहा हूं, तो भी आपको बहुत उसमें अच्छा लाभ होगा। और इसके अलावा देखिएगा, कई विद्यार्थी मेरे से अभी भी पूछते हैं, पहले तो कई ये पूछते थे सर RBSE पढ़ें या NCERT पढ़ें। जो जब मैं RBSE की किताबें यहाँ डेली का चैप्टर हम जब यहाँ अच्छे से स्टडी करते थे तो कई हमेशा पूछते थे RBSE पढ़ें या NCERT पढ़ें। अब ये बोर्ड ने क्लियर कर दिया कि RBSE ही पढ़नी है, तो अब वो मेरे से ये पूछते हैं कि अगर इनको RBSE को नहीं पढ़े तो काम हमारा चल जाएगा क्या? अगर नहीं पढ़े तो क्या काम चल जाएगा क्या?
तो अब देखिए जो ऐसे क्वेश्चन है इनका, तो इनका क्या जवाब दिया जाए कि सर अगर हम RBSE किताबें नहीं भी पढ़े, कई तो ऐसे भी हैं जिन्होंने SST वाली जो मैंने एक टेट सीरीज चला रखी है, हालाँकि है उसमें बहुत कुछ, नाम Test Series जरूर है लेकिन उसमें है बहुत कुछ। तो अब उसमें भी कई, जैसे अभी कई विद्यार्थी ज्वाइन कर रहे हैं, उसको अभी भी ज्वाइन कर रहे हैं, तो वो मेरे से पूछते हैं सर सिक्स से टेंथ वाले जो टेस्ट पेपर हैं उनको सोल्व नहीं करें तो काम हमारा चल जाएगा क्या? इनकी बजाय जो Unit wise आप ले रहे हो सिर्फ वो कर लें तो काम चल जाएगा क्या? देखिए अगर कोई चीज महत्वपूर्ण ना होती तो मैं अपलोड ही नहीं करता। मैं कोई चीज अगर अपलोड कर रहा हूं तो वो इंपॉर्टेंट है, वो महत्वपूर्ण है तभी ही कर रहा हूं, नहीं तो उसको अपलोड नहीं करता। तो इसलिए, और कई बार देखिए कई विद्यार्थी जो हैं वो कहते हैं कि हमने तो सिक्स से टेंथ की किताबें बिल्कुल नहीं पढ़ी थी तो भी हमारा पिछली बार सिलेक्शन हो गया था। तो देखिए हो सकता है हो गया हो, बिल्ली के भाग से छींका टूटा, ये कहावत आपने सुनी होगी, अच्छी बात है, नहीं पढ़ी होगी पहले से, हो सकता है वो विद्यार्थी मेधावी विद्यार्थी हो, पढ़ाई में इंटेलिजेंट हो, उसको बेस बनाने की आवश्यकता ना, वो ऑलरेडी उसका बेस क्लियर है। तो इसलिए आपके भटकाव की स्थिति बहुत आएगी और अभी भी आ रही होगी। सही विद्यार्थी सच्चे मायने में वही होता है जो अपने शिक्षक की बात को मानता है और आँख बंद करके उसको फॉलो करता है कि मेरे सर कह रहे हैं तो मैं इसको फॉलो कर लूँ, बजाय बिना किंतु परंतु के। सीरियस अभ्यर्थी जो होता है वो कभी इस तरह के सवाल नहीं पूछता, वो कभी नहीं पूछेगा वो। तो ये चीज है इसमें। इसके बाद में देखिए Test Series में सिक्स से टेंथ के प्रश्नों को नोट्स के रूप में भी काम में लेवें। तो जिन विद्यार्थियों ने सिक्स से टेंथ की Test Series जो है SST वाली वो ज्वाइन कर रखी है, तो उसमें जो सिक्स से टेंथ के पेपर हैं वो आपके लिए नोट्स का काम भी देंगे। वो आप उनको केवल टेस्ट पेपर के रूप में ना समझें कि केवल टेस्ट पेपर है और बस हमने इसका एक क्वेश्चन कर लिया और हो गया हमसे। वो केवल टेस्ट पेपर नहीं है, वो आपके लिए नोट्स का काम भी करेंगे कि उनका उत्तर बिना देखे बिना आप उन सभी प्रश्नों को सोल्व कर सको। तो इस चीज का स्पेशली तौर से ध्यान में रखें, वो नोट्स के रूप में भी आपको काम में लेने हैं। इसके अलावा और आपको क्या पढ़ना है तो कोई भी एक गाइड मार्केट से ले लीजिए और उसको आपको अच्छे से आप पढ़ लीजिए तीन चार बार, ताकि कुछ और महत्वपूर्ण टॉपिक हो या और भी कई फैक्ट हो, क्योंकि सिक्स से टेंथ में सारे फैक्ट आ नहीं सकते, तो वो चीजें भी आपकी जो है अच्छे से क्लियर हो जाए। और गाइड पूछते हैं सर कौन सी लें, भाई आपकी जो इच्छा हो वो गाइड ले लो, सब उन्नीस बीस की बात है, कोई ऐसा नहीं है कि एक कोई बड़ी टॉप की हो और दूसरे वाली बहुत बेकार हो, ऐसा कुछ नहीं है, सब एक जैसी सी किताबें हैं, तो वह पढ़िएगा।
और इसके साथ ही देखिएगा जो बाल विकास और शिक्षा शास्त्र है उसकी भी जो है पूरी टेट सीरीज जो है मैंने लास्ट वीडियो बना दिया था। 8 मार्च से वो Test Series स्टार्ट हो जाएगी बाल विकास की, जो कि आपके एग्जाम तक 16 अप्रैल तक पूरी आपकी बुकिंग रहेगी उस Test Series के लिए। तो बहुत ही शानदार जो उसका बनाया है मैंने, जो पूरा शेड्यूल है, बहुत अच्छा शेड्यूल बनाया है। लास्ट वीडियो जो था यूट्यूब पर उसको आप देख लीजिएगा, अगर आपने नहीं देखा है तो आपकी इच्छा है आप करना चाहें ज्वाइन, क्योंकि मैंने आपको फिर से ये बात मैं कह रहा हूं कि विडंबना है, अच्छी चीज जो होती है उसको बार बार बोलना पड़ता है, जिससे आपकी पूरी जिंदगी बनने वाली है, पूरा कैरियर बनने वाला है। बुरी चीजें अपने आप फैलती है और अच्छी चीजें हैं उनको फैलाने पर भी बहुत मुश्किल से फैलती भी नहीं है। कोई दो चार चीजें पता चल जाए बस ठीक है, तो अच्छी चीजों को बहुत मुश्किल होती है फैलाने में। तो इसलिए बार बार चीज जो है वो कहनी पड़ती है कि भाई आपका जीवन बनने वाला है, पूरा कैरियर बन जाएगा अगर आप इन चीजों को फॉलो करते हैं तो। उसके बाद में देखिएगा जो लेवल फर्स्ट के विद्यार्थी हैं तो बाल विकास और शिक्षा शास्त्र वाला तो आपका हो ही गया, दो लैंग्वेज वाला भी हो गया, अब बचा गणित और पर्यावरण। तो इसके लिए आपको अब कोई ज्यादा माथापच्ची करने की आवश्यकता नहीं है, कोई भी एक गाइड ले लीजिए और उसमें जो आपका मैटर है उसको आप दो चार बार रिवाइज कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। लेवल टू के जो साइंस के विद्यार्थी हैं उनको फिर से कह रहा हूं, सिक्स से टेंथ में जो आपके टॉपिक सिलेबस में है उन टॉपिक को आप घोट डालें, वो बहुत हैं। इसके अलावा कोई मार्केट से एक गाइड ले लीजिएगा और ताकि कुछ बचे कुचे जो टॉपिक हैं वो आपके उससे क्लियर हो सके। अब हम आगे बात करते हैं नियमित और स्वस्थ दिनचर्या। देखिए दिनचर्या जो है वो अच्छी नियमित एक सही रूटीन होना बहुत जरूरी है। ऐसा नहीं है कि आज आप 18 घंटे पढ़े, कल आप 2 घंटे पढ़े, फिर आप 17 घंटे पढ़े, फिर आप 3 घंटे पढ़े, एक दिन आप 10 घंटे सोए, एक दिन आप केवल 1 घंटे ही सोए। ये अनियमित दिनचर्या जो होती है इसका हमारी असफलता में बहुत बड़ा रोल होता है। सक्सेस होना है तो अपनी दिनचर्या को और अपनी आदतों को सही कर लीजिए, सफलता आपके पीछे पीछे भागकर आएगी। कई बार देखता है कि विद्यार्थी केवल बुक में ये पढ़ दूं, बुक तो पूरा स्टेट ही पढ़ेगा वो, तो क्या कारण है कि कुछ का सिलेक्शन होगा और अधिकतर का नहीं होगा। 99% तो फेल ही होने, ये तो सार्वजनिक सत्य है, ये तो आप भी जानते हैं कि 99% तो फेल होंगे भाई, 98% मान लो, 98% जो है वो फेल होंगे इसमें। तो एक स्वस्थ और नियमित दिनचर्या का होना बहुत जरूरी है। आप एग्जाम तक जो है अपनी दिनचर्या को फॉलो करें। आप दिन में पढ़ते हैं, रात में पढ़ते हैं, कोई ऐसा मैटर नहीं करता इतना।
बशर्ते मायने ये रखता है कि आपकी दिनचर्या कोई एक रूटीन है या फिर कोई रूटीन जैसा कुछ भी नहीं है। तो आप थोड़ा सा इस पॉइंट का भी आप ध्यान रखिए, ये चीजें बहुत महत्वपूर्ण है। ये लास्ट में जो तीनों चीजें हैं, छह नंबर पॉइंट, सात नंबर और आठ नंबर, ये तीनों पॉइंट भारी पड़ जाते हैं आपके बाकी सब पॉइंट पे। जो मैंने ऊपर इतने पॉइंट आपको बताए उन सब पे भारी पड़ते हैं ये लास्ट वाले तीनों पॉइंट। अगर आप इनमें लापरवाही करोगे तो गड़बड़ी होगी। फिर आता है सुपाच्य भोजन। सुपाच्य भोजन का मतलब होता है जो भोजन आसानी से पच सके। तो कई विद्यार्थी क्या करते हैं, पहले तो भूखे रहते हैं, फिर वो खाते हैं ऊँट की तरह, और एक साथ गबा गब गबा गब बाजरे के रोट चूर के और खूब सारा घी। एक विद्यार्थी को ज्यादा घी नहीं खाना चाहिए, एक विद्यार्थी को हल्का फुल्का भोजन करना चाहिए। और कई मैंने विद्यार्थियों को देखा है, जैसे गाँव से शहर आते हैं और घी लेके आते हैं, अब बढ़िया घर का घी होता है तो वो बहुत ज्यादा मात्रा में घी खाते हैं। ज्यादा घी खाएँगे तो आपको आलस आएगा और आलस के कारण आपको नींद आएगी और आप पढ़ नहीं पाएँगे। भाई घी भी लगाओ तो एक एक रोटी पर हिसाब होता है लगाने का, यूँ ही नहीं कि वो जो हांडी या जिसमें भी मान लीजिए जो देगची आपकी सीधी आधी उल्टी कर दी उसमें और ये लो भाई साहब बढ़िया चूर के खा लिया उसको, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका एग्जाम हो जाए तब आप ऊँट की तरह खाओ, भैंस की तरह खाओ, <laughs> उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब तक एग्जाम नहीं होता है तो अपनी दिनचर्या को और अपना जो भोजन है, हल्का फुल्का भोजन खाते खाते रहिए। अब जैसे मान लीजिए मार्केट से आप एक किलो ये खरीद के लिए केले, अब एक मैंने लास्ट वीडियो में भी किसी में कहा था कि भाई आप जैसे मान लो आप ज्यादा भूख लगे या आप चूँकि आप जब पढ़ाई करेंगे आपको एनर्जी की जरूरत पड़ेगी तो केले के साथ में थोड़े बहुत खाते रहिएगा। तो एक एक दो विद्यार्थियों ने कमेंट किया था, सर गरीब स्टूडेंट केले कहाँ से लाएगा? देखिए इतना भी गरीब मत बनिए कि आप तीस रुपए किलो के केले भी नहीं खरीद सकते। बार बार जो विद्यार्थी अपने आप को गरीब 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 करते रहते हैं उनका आत्मविश्वास बिल्कुल जीरो होता है, कोई स्वाभिमान नहीं होता, ये रियल फैक्ट है। भाई ठीक है, आर्थिक रूप से बहुत से विद्यार्थी आप में ऐसे हैं जो मजबूत नहीं है, लेकिन सारे दिन ही क्या बोलना उसका कि गरीब आदमी केले कहाँ से खरीदेगा। आपके पेरेंट्स ने आपको इतना पढ़ाया लिखाया, ऊँट जितना आपको बड़ा कर दिया, आप एक किलो केले नहीं खरीद सकते तो मत लो केले, कोई जरूरी नहीं है भाई, मत खरीदो, कोई जरूरी नहीं है केले खाना। तीस रुपए किलो केले आते हैं, बारह तेरह केले आते हैं एक दिन के। आप तीन केले मान लीजिए कि तो कम से कम तीन चार दिन तक आपके आराम से चल जाते हैं। यह भी इसलिए है कि ताकि आप भोजन करते टाइम जो है, जैसे मान लीजिए आप जब पढ़ाई कर रहे हो तो थोड़ा सा भूख लगी तो हल्के फुल्के लिए केला खा लिया, तो और भी कोई हल्की फुल्की चीज है आप इस तरह की खा सकते हैं।
लास्ट आता है स्वयं पर विश्वास। इस स्वयं पर विश्वास को चाहे आप सबसे पहले पॉइंट पर रखें, चाहे सबसे लास्ट पे रखें, यह बहुत ज़रूरी है। अगर आपका स्वयं पर एक बिलीव नहीं होगा तो आप चाहे कितना भी पढ़ें, वो कारगर नहीं होगा। विद्यार्थी का स्वयं पर विश्वास नहीं होता, वो कितना भी मेहनत कर ले, उसको लगता है कि मैं तो असफल होऊँगा या मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, वो विश्वास उसमें आ नहीं पाता। तो सिलेक्शन होने वाले भी आप में से ही हैं और देख ही रहे हैं फ़र्स्ट ग्रेड के जब रिज़ल्ट आए, आपने अपनी आँखों से देखे होंगे कि कितने विद्यार्थी सिलेक्ट हुए। फ़र्स्ट ग्रेड में जितनी भी सीटें थी, पाँच हज़ार के आसपास होगी सीटें, लगभग इतनी थी शायद। तो सब विद्यार्थी अपने फ़ोटो डाल रहे हैं, बहुत जने आपके जानकारी भी होंगे, वो भी आपने देखे होंगे। तो स्वयं पर बिलीव रखना बहुत ज़रूरी है। सिलेक्शन होना या ना होना वो तो बाद की बात है, पहले स्वयं पर विश्वास तो हो। तो ये चीज़ है। तो विश्वास रखें हमेशा अपने आप पे, और आप पर जो स्वयं पर विश्वास आएगा वो आपकी मेहनत से आएगा। अगर आप मेहनत नहीं करते हैं तो वो विश्वास भी कभी नहीं आएगा। अब आता है क्या नहीं करें, क्या नहीं करना है। पेपर आउट या स्थगित होने की अफवाहों से बचें। ये देखिए, ये चीजें लगातार चलती है, मैं पहले भी आपको कहता आ रहा हूं। और अभी जैसे 25 अप्रैल वाला भी एक चल रहा है कि जैसे मान लो कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं 25 अप्रैल को एग्जाम नहीं होना चाहिए, कई जने कह रहे हैं होना चाहिए, और तो कई विद्यार्थी इसमें डाउट में हो रहे हैं कि 25 को होगा कि नहीं होगा। भाई 25 को ही है एग्जाम आपका, अगर कोई उलटफेर होता है तो वो सभी को पता चलेगा। तो आप अपनी मेहनत कीजिए, आप इन चीजों पे विचार ही क्यों करें। आपका काम क्या ये विचार करना है क्या कि 25 को एग्जाम है या नहीं है? क्या ये चीज आपका विचार करने का विषय है या फिर मेरे विचार करने का विषय है? ये ना तो आपके विचार करने का विषय है ना मेरे विचार करने का विषय है। ये काम है सरकार का, बोर्ड का, वो जो चीजें देंगे वो आपके सामने होगी। आपका विचार करने का विषय है पढ़ाई करना। अब बेटे वो तो नहीं करेंगे, उसके अलावा छोड़ के बाकी जितने भी फालतू बकवास बातें हैं उन पर कितनी बकवास करवा लो बोले, फेसबुक तो भरा रहता है। तो पढ़ाई पर कंसंट्रेट करें, 25 को है कि नहीं है, इसको इजी वे में लो इसको कि ठीक है जो होगा आपके सामने ही होगा। और अभी तक की जो भी चीजें चल रही है आपका एग्जाम 25 अप्रैल को ही है। नेक्स्ट आता है नोट्स की ढेरी लगाने से बचें। यह चीज मैंने पहले भी बहुत बार बताई आपको। विद्यार्थी क्या करता है कि या तो फोन में पीडीएफ इकट्ठी करता रहेगा या फिर मार्केट से उसको पता चलेगा इस बार इसके नोट्स अच्छे हैं, इसके अच्छे हैं, इसके अच्छे हैं, इसके अच्छे हैं, इसके अच्छे हैं। एक बार मैटर जो है उसको डिसाइड कर लो, बाद में उसी को बार बार पढ़ो, बजाय नोट्स की ढेरी लगाने के। आप नोट्स की जितनी ढेरी लगाएँगे सफलता के चांस उतने ही कम होते जाएँगे, क्योंकि आप ढंग से आप किसी चीज को नहीं पढ़ पाओगे।
तो एक दो चीजों को दो चीजें रखिए, ज्यादा से ज्यादा एक चीज की, कि चलो कोई डाउट हुआ तो कोई आपस में देख लिया या इस तरह से कोई। लेकिन जो ये बिल्कुल इकट्ठा करने से अगर सिलेक्शन होता तो जो दुकानदार होते हैं किताबों के, सबसे पहले सिलेक्शन उनके ही होते, आपका नंबर ही नहीं आता। तो थोड़ा सा इस चीज को समझने का प्रयास करें। अनियमित दिनचर्या से बचें, ये मैं आपको बता चुका हूं और यहां पॉइंट ये मैंने दोबारा मेंशन किया है। वहां तो था कि नियमित और स्वस्थ दिनचर्या होनी चाहिए और यहां लिखा है कि इस चीज से आपको बचना है। अच्छे खासे मेधावी विद्यार्थियों को खराब कर देती है अनियमित दिनचर्या। कई कई विद्यार्थियों को फालतू वीडियो जो होते हैं, वाहियात वीडियो, वो उनको देखने की जो है वो एक हैबिट कह सकते हो आप, आदत पड़ जाती है। वो जब भी फोन खोलते हैं इस तरह के फालतू वीडियो देखते रहते हैं, वो वो एक बैड हैबिट है। और सक्सेस के अंदर यकीन मानिए अच्छी आदतों का रोल होता है। किताबें पढ़नी है, क्या है, ये चीजें सारी दुनिया करेगी, लेकिन सबसे बड़ा रोल होता है अच्छी आदतों का। आदतें बनाई भी जा सकती है, आदतें बिगाड़ी भी जा सकती है। अगर मान लीजिए आपको मॉर्निंग में उठना है और आप मान लीजिए दिन के आठ बजे उठते हैं और उठना आपको पांच बजे है, तो क्या ऐसा है क्या कि ये हो ही नहीं सकता कि आप पांच बजे ना उठो? भाई एक दिन जोर आएगा, दो दिन आएगा, चार दिन, पांच दिन, सात दिन, आठ दिन, दस दिन आप वो चीज कर लोगे, ग्यारह दिन आप अपने आप उठ जाओगे। तो हैबिट बनाई जा सकती है, हैबिट बिगाड़ी जा सकती है। बिगड़ी हैबिट को अच्छी हैबिट में कन्वर्ट किया जा सकता है। अच्छी हैबिट को आप जानबूझ करके भी वाहियात हैबिट के अंदर तब्दील कर सकते हो। तो इस तरह के जो फालतू वीडियो होते हैं, जो वाहियात वीडियो टाइप जो होते हैं, तो कईयों का फोन उससे भरा रहता है पूरा। इस तरह की चीजों से बचें, ये केवल आपका नुकसान करेगी, आपके दिमाग को तहस नहस कर देगी, आपकी स्मरण शक्ति है वो खत्म कर देगी। आपको याद ही एग्जाम हॉल में क्या करोगे जब भी कुछ याद ही नहीं आएगा तो। तो इसलिए देखिए बहुत सी ये चीजें होती है जिनका आपको ध्यान रखना जरूरी होता है। और बैड बैड हैबिट को, बुरी आदत को छोड़ा जा सकता है। इस दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जो इम्पॉसिबल हो, सब कुछ संभव है। धीरे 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 आप उन बैड हैबिट को छोड़ने लगते हैं और अच्छी आदतों को अपनाइए। मॉर्निंग में जल्दी उठना, थोड़ा बहुत योग करना, तो इसमें कोई जोर नहीं है, आप ये करते हैं तो अच्छा ही है आपके लिए। तो थोड़ा योग कर लिया, थोड़ी जो है एक्सरसाइज कर ली, हल्का फुल्का अच्छा भोजन है वो कर लिया। जैसे मान लीजिए ये बीज, ये जो दाने आते हैं सोयाबीन के, ये रात को भिगो दिए, ये खा लिए। जो चने आते हैं ये रात को भिगो दिए, थोड़े से थोड़े से सोयाबीन भिगो दिए, ये सुबह खा लिए। थोड़ी सी भूख लगी दिन में थोड़े से ये खा लिए। तो इस तरह का एक डाइट प्लान रखें, पानी खूब पिए। अब जैसे जैसे गर्मी आ रही है तो बॉडी को पानी की आवश्यकता की जो है वो जरूरत होगी बॉडी को, और आपको नहीं पता पड़ेगा। तो इसलिए पानी जो है वो एक दिन का चार से पांच लीटर एक एवरेज है कि इतना तो व्यक्ति को पानी पी लेना चाहिए। तो जब आप पढ़ते हैं तो आपकी बॉडी को एनर्जी की आवश्यकता होती है।
पानी एक बहुत बेहतरीन चीज है, केवल इसलिए नहीं कि प्यास लगती है, इसलिए भी कि बॉडी की फालतू चीजें हैं वो पानी के साथ बाहर निकलती रहती है। तो आप पानी पीते रहें, कम से कम चार पांच लीटर पानी पिए। और एक जो विद्यार्थी होता है उसको वैसे भी पानी खूब पीना चाहिए। तो मुझे आशा है इन सब बातों को अगर आप ईमानदारी से फॉलो करते हैं तो आप सक्सेस के पीछे नहीं, सक्सेस आपके पीछे पीछे दौड़ती चली आएगी। तो इन चीजों का आप ध्यान में रखें और जो मैंने बताया पूरे वीडियो को अच्छे से सुने और ईमानदारी से फॉलो करें। और जिस दिन आपका एग्जाम होगा और फिर आपका रिजल्ट आएगा, आप में से ही हजारों विद्यार्थी हैं जिनका फाइनल सिलेक्शन भी होगा। तो मुझे आशा है कि मेरी बातों को आप फॉलो करेंगे। हालांकि मैं जानता हूं बहुत ही कम विद्यार्थी होंगे जो मेरी बात को फॉलो करेंगे, अधिकतर ऐसे होंगे जो वीडियो को सुनेंगे और टाटा बाय बाय करके फोन को साइड में रख देंगे। तो जो मैं बता रहा हूं इन चीजों को फॉलो कीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर भी करें। अच्छी चीज ही है, किसी का अगर पहुंचती है तो फायदा ही है लोगों का, कोई नुकसान तो इसमें है नहीं, अच्छी चीज को अगर आप शेयर करते हैं तो। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।